मुद्दतों बाद देश की सबसे पुरानी पार्टी congress को गैर गांधी अध्यक्ष मिला, mallikarjun kharge. 80 वर्ष की अवस्था के खड़गे जी दक्षिण भारत के पुराने कांग्रेसी नेता हैं। गांधी परिवार का भरोसा उन पर है। इस चुनाव में भले ही पार्टी ने कहा हो कि गांधी परिवार निष्पक्ष है, तटस्थ है और पार्टी की ओर से कोई उम्मीदवार नहीं, लेकिन जिस ढंग से इलेक्शन कैंपेन हुआ और जिस ढंग से congress पार्टी के बड़े नेताओं ने mallikarjun kharge के चुनाव प्रचार किया, उससे एक बात साफ हो गई कि खड़गे 10 जनपद के उम्मीदवार हैं, 10 जनपद की पसंद के उम्मीदवार हैं और हाई प्रोफाइल shashitharoor अपने मन की मौज में खड़े हैं। चुनाव निष्पक्ष हुआ ऐसा congress कह रही है, लेकिन थरूर का कैंप कह रहा है कि चुनाव में अनियमितताएं हुई, खासतौर पर उत्तर प्रदेश में, लखनऊ में। यानी congress के अध्यक्ष चुनने के इस पूरे जतन में, कार्यक्रम में एक काला टीका लग गया। आज सैफुद्दीन सोज के बेटे ने जो चिट्ठी लिखी है, जो shashitharoor के इलेक्शन एजेंट भी थे, मधुसूदन मिस्त्री को, वो चिट्ठी एक काला धब्बा तो हो ही गया इलेक्शन की पूरी इस प्रक्रिया पर congress में। लेकिन इससे सबसे बड़ा सवाल अब ये कि खड़ congress का इतिहास बताता है कि गैर गांधी कोई भी अध्यक्ष तभी चल पाया जब उसने ये तय कर लिया परिवारम शरणम गच्छामि, और जो परिवार से इतर खड़ा हुआ, जो गांधी नेहरू परिवार से एक अलग सत्ता जिसने स्थापित करने की कोशिश की, उसका हश्र अच्छा नहीं हुआ। सुभाष बाबू भी, सुभाष चंद्र बोस भी गांधी जी की इच्छा के विरुद्ध गांधी जी के उम्मीदवार को हराकर जब अध्यक्ष हुए congress के, तो वो भी नहीं चलने दिए गए। वहां से लेके पुरुषोत्तम दास टंडन तक आ जाइए और आगे आते जाइए, और 1996 में सीताराम केसरी के कार्यकाल को याद कर लीजिए, जब वो शरद पवार जैसे बड़े नेता को हरा कर आए थे, अध्यक्ष बने थे, निर्वाचित अध्यक्ष थे। लेकिन 2 साल में केसरी जी के साथ भी congress मुख्यालय में ही ऐसी छीना झपटी झूमा झटकी हुई कि उनके वस्त्र फट गए। और इस गंदे तरीके से केसरी विदा हुए congress अध्यक्ष के पद से। आप कह सकते हैं जबरिया विदा कर दिए गए। तो congress में एक थंब रूल है, वही अध्यक्ष, गैर गांधी अध्यक्ष वही टिका, वही चला, जिसको नेहरू जी का, इंदिरा जी का समर्थन हासिल हुआ, आशीर्वाद हासिल हुआ। केसरी स्वतंत्र सत्ता के अध्यक्ष बनने की कोशिश की उन्होंने, तो केसरी जी के साथ जो हुआ मैंने बता दिया। अब नंबर है mallikarjun kharge का। खड़गे क्या करेंगे? वो दस जनपद के सिपाही के तौर पर congress चलाएंगे या देश की सबसे पुरानी, सबसे ज़्यादा समय तक देश में शासन करने वाली पार्टी के अध्यक्ष के रूप में अपनी एक निष्पक्ष और स्वतंत्र सत्ता रखने की कोशिश करेंगे?